दोस्तो आज मैं आपके लेकर आया हूँ Onida की नई 43 इंच Full HD Android TV इस टेलविजिन में आपको HDR10 का सपोर्ट मिल जाता है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको 300 वाट PMPO audio output सुनने को मिलेगा इस वीडियो में करेंगे इस टेलविजिन की unboxing साथ ही इसकी picture quality आपको दिखाऊंगा इसका audio आपको सनाऊंगा और मेरा experience इस टेलविजिन के साथ कैसा रहा है ये भी मैं आपके साथ share करने वाला हूँ इस वीडियो को आँ तक देखना लेकिन वीडियो में आगे पढ़ने के पहले जो लोग नए हैं वो नीचे दिया हुआ सब्सक्राइब का उटन दबा दीजे और मुझे अपना बंदू बना दीजे दोस्तों मैं हूँ मनू आपका shopping बंदू लगे हाँच शुरू करते हैं अन्बॉक्स करने के बाद आपको टीवी के साथ टेबल टॉप स्टैंड अटैच्ट वाल माउंट वोईज एनेबल ब्लुटूथ रिमोट आदियो वीडियो केबल और कुछ लिटरेचर मिल जाता है स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको फुल एच्डी रेजोलिशन मिल जाता है स्टैंडर रिफ्रेश रेट 60Hz का है 300 nits की पीक ब्राइटनेस दी हुई है 3000 is to 1 का कॉंटरास रेशियो यह TV HDR10 को सपोर्ट करती है यहाँ आपको 8 GB का स्टोरेज और 5 GB RAM देखने को मिल जाता है 300 Watt PMPO का audio output यहाँ पे आपको सुनने को मिलेगा Dolby Audio का सपोर्ट है और साथी साथ इस टेलिविजिन में आपको Android 11 देखने मिल जाता है चलिए आप देख लेते हैं इस TV की पिच्चर कॉलिटी को तो अभी आपके सामने एक Full HD content प्ले हो रहा है और यहाँ पे आप Colors की Vibrancy को एक बार नोटिस कीजिए Greens आपको काफी Vibrant लग रहे हैं और साथी साथ जो Whites हैं वो भी आपको काफी Bright नजर आ रहे होंगे इस TV में जो Contrast Levels है वो काफी बढ़िया है यह TV VA Panel के साथ आती है तो यहाँ पे आपको काफी Rich Contrast देखने को मिल जाता है एक बार Picture Quality को हम Side Angle से भी देख लेते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे VA Panel कैसे Perform करता है Colors आपको Angle से भी काफी बढ़िया नजर आते हैं क्योंकि यहाँ पे जो Processor दिया हुआ है वो Colors की Purity को और Brightness Levels को बढ़िया तरीके से Adjust करता है और आपको Picture दिखाता है अगर आप उन में से हो जो अंधेरे में Television देखना पसंद करते हैं तो आपको यह TV निराश नहीं करने वाली है वैसे हर VA Panel Low Light में काफी बढ़िया परफॉर्म करता है और यह TV भी काफी बढ़िया परफॉर्म कर रही है जैसे कि आप देख सकते हैं अगर आप टीवी को Standard Definition Set-Off Box लगा कर Standard Definition Content जादा देखते हैं तो यह TV आपको बिलकुल भी निराश नहीं करने वाली है यहाँ पे आपको अपस्केलिंग काफी बढ़िया मिलती है SD Content देखने के लिए यह TV मेरे एसाब से परफेक्ट है Currently मैंने कैमरा को 8 feet के distance पे रखा हुआ है लेकिन अगर आप करीब में भी जाके देखेंगे तब भी आपको TV की picture quality काफी बढ़िया ही लगने वाली है तो इस Standard Definition Content देखने के लिए यह एक पॉफेक्ट TV है मेरे एसाब से चलिए कुछ और content भी देख लेते हैं especially अगर आप sports के शौकीन है और World Cup भी चल रहा है तो यहाँ पे आपको एक ऐसी TV चाहिए जो motion handling बराबरक से कर पाए तो यहाँ पे इस TV में जैसे कि आप देख सकते हैं motion handling मुझे तो काफी decent लगी है हाला कि आपको कई न कई लगेगा कि थोड़ा सा ball slow आ रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं लेकिन फिर भी मुझे लग रहा है यह TV काफी बड़िया तरीके से motion को handle कर रही है कुछ action scenes भी देख ले थे क्योंकि action movies के अगर आप शौकीन है तो वहाँ पे भी motion handling feature बहुत important हो जाता है अब इस scene में आप बाइक को जड़ा ध्यान से देखिए कहीं पे भी आप notice करेंगे कि यहाँ पे आपको blur नहीं नजर आ रहा है काफी crystal clear और sharp pictures दिख रहे है अब इसका कारण यह है कि यहाँ पे आपको काफी बड़िया तरीके की motion handling मिल रही है जिस TV में motion handling अच्छी नहीं होती है वहाँ पे आपको fast moving objects blur नजर आते हैं आपको जो viewing experience है वो खराब हो जाता है तो यहाँ पे जैसे काफी बड़िया viewing experience मिल रहा है मुझे तो picture देखने में काफी मजा आ रहा है आप मुझे comment में बताइए आपको कैसा लग रहा है Onida की इस TV में आपको दो down wiring speakers मिलते हैं और 300 watt PM PO का audio output मिलता है यह एक stand out feature है इस TV का चलिए कुछ music सुनते हैं जिससे हमको इस TV का base समझेगा और साथ ही साथ एक interview भी देख लेंगे जिससे हमें इस TV की voice clarity का अंदाजा हो जाएगा ऑल स्च्छोच cेणन यच मिलूब्च आपफे द सरह हैं गल म्योच जेख उल धसी है ईको बाीन कर्योम का know But you feel like people define you by the fact that you're wealthy? then they define you in a pejorative way? For sure! I mean, that's, oh, not everyone! For sure in recent years Billionaire has become a travaill… like it's a bit pejorative it's like that's a bad thing um which i mean i don't doesn't make a lot a lot of sense in most cases if you if you're done if you basically uh organized a company in this tv you get android 11. all the applications and ott platforms you will get all these and you can connect to this tv you can connect to this tv and you can get 8gb internal storage which you can get 4gb you can download apps to this tv to talk about this tv build and looks here you can see a lot of narrow bezels which overall looks here you can see onida badging back plain here you can see attached wall mount which you can see on the other side so that you can easily see tv wall mount here you can see all the standard ports like HDMI, USB, AUX and all you can see here guys i'm sure that you have to see this television quality of this video and now we will summarize this video, if you are interested in this television so you can see this television you can see online available available you can see this television just in offline stores available onida is online stores you can see online stores so i will tell you that I will tell you that it's not but this one is just online stores available pricing you can see here on screen onida अहांठो ने इतिक्न Je Sergeह आपको आफे अहांगे फ engaging आवेश्य कविई आपको जाई डीन आपको सफें आ एक कहा एक थीच्छे देखने आई 색 मिलते हैं viewing angles जान कि अगर आप angles से इस television को देखते हैं तभी जो colors हैं वो काफी vibrant ही देखने को मिलते हैं वो फीके नजर नहीं आते तो ये मुझे काफी बढ़िया लगा है और दूसरा point जो मुझे strongly highlight करना है इसका audio दोस्तो 300 watt PM PO आपको audio output मिल रहा है अगर आपका कमरा 500, 200, 2500 square feet का भी है तब भी आपको sound bar या home theater की जरुवत नहीं होने वाली है दोस्तों इस television में जो audio output मिल रहा है movies के लिए music के लिए talk shows के लिए sports के लिए mind blowing है इस price point पे मुझे नहीं लगता है कोई भी television आपको ऐसा audio दे रही है तो यह दो point बहुत ही strong points थे जो मुझे highlight करने थे इसके अलावा design wise भी मुझे television काफी अच्छा लगा है आपको काफी narrow bezels मिल जाते हैं और क्योंकि design की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जो agnomics है especially अगर मैं इस remote की बात करूं तो यह भी काफी बढ़िया लगा यहाँ पर कर्व दिया हुआ है जो पकड़ने में इसे बहुत ही बढ़िया लगता है कि slip नहीं हो जाता है जो remote पतले होते हैं और straight होते हैं वह हाथ से slip हो जाते हैं यह remote slip नहीं होने वाला है तो यह कुछ points है जो मुझे अच्छे लगें अब ऐसे कुछ और points है जो मुझे अच्छे नहीं लगें जो मैं आपके सामने अभी highlight करने वाला हूँ सबसे पहला point दोस्तों यहाँ पे आपको जो टेबल tv os वाली series भी निकाली हुई है वो television का भी मैंने review किया हुआ है यहाँ पर मैं link डाल दूगा साथी साथ description में भी डाल दूगा वो भी जरूर जाके check out कर लेना बाकि आपको इस television में क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा comment box खुला हुए आप डाल सकते हैं और अगर आपको कोई भी सवाल है तो वो भी मुझसे पूछ सकते हैं इस वीडियो को यहीं प्यांद करते हैं अगर आप कोई वीडियो पसंदा है इस वीडियो को like कीजे अपने दोस्तों के share कीजे और जो लोग नए है वो subscribe का बटन दवाईए भाई और मुझे अपना बंदू बनाईए तोस्तों मैं हूँ मनू आपको shopping बंदू फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और interesting content के साथ जैसे कि मैं कहता हूँ stay healthy stay motivated जैहन